कि दोस्तों आज हम इस मोटर की वाइनिंग करें पिछली वीडियो में हमने आपको डे बताया इस 3 पेर्च का डेटा था लिए अचला और आज हम इसमें वाइनिंग कर रहे हैं वह ओ सिंगल फेस और स्पर्फ ये नहीं डालनेघ्र वाले और हमने इसमें सेट बनाया हैं चार के एक पिच्छ से है वो बीच में हमने छोड़ा है और इसका जो गेज है वायर का वो है 22 डबल यानि 22 का 19 नमबर बनता है तो हमने 22 डबल यूज किया है क्योंकि सिंगल फेस में ताकत कम होती इसलिए हमने मोटा वायर इसमें किया है तो अब हम दोस्तों कि इसमें कोईल डाल रहे हैं कोईल डाल कर इसका जो कनेक्शन है वह भी मैं आपको बताऊंगा इसका कनेक्शन किस तरह से हमको करना है और चलो इसमें कोईल डालते हैं कि इसमें आपको करने बुल डालते हैं कि हमने इस मोटर की जो वाइनिंग है वो कम्प्लीट कर ली है और अब हम इसमें स्टाइटिंग नहीं डालने वाले तो हम इसमें कनेक्शन करने वाले तो हमको कनेक्शन इस तरह से करना है दोस्तों इस तरह से हमको कनेक्शन मिला लेना है छोटे वाले से छोटा मिला लेना है में इस्त्रेस और अगर हम को दो खेस का करना है अगर हम सिंगल फेस करते हैं तो हम को इस तरह से एक वायर बना ले लाइद इस त्रेस एक हो गया और इसके सामने वाला यह यह होगे 220-230 वोल्ट की सप्लाइए कि अगर हम हम 440 वोल्ट से चलाएंगे तो इसका स्रीज में कर लेना है किस तरह से करेंगे अब कि हम इसका कनेक्षन एक बार हठा लेते हैं और हमको कौन से वायर जोड़ने हैं ताकि यह स्रीज में कनेक्षन सभी कोईल का हो जाए तो यहां पर आपको मैं दिखाने वाला हूं तो हमको एक वायर लीट का यह रखना है बाहर के ओड लेंगे और यहां से कनेक्शन जुड़ा हुआ यह देखी यह वाला कनेक्शन जुड़ा हुआ और इस वायर को हम मिला देंगे भी हमारा जो कनेक्शन है 220 V का हो गया सोदी 440 V का में हो चुक लूट तो Прав को से इस्टन करने पर 440 वर्ट होते हैं आगर पouth right में करते हैं 220 कम चैसम ऑ्मित परता हूँ आपको इन पसंद आया होगा तो दिस्ने वाइस 12 डबल है फिर से एक बार 22 डबल है और इसके जो टर्न है वो 45-45 टर्न हम लगाए है और चार कोल का सेट है और यहाँ पर आपको देख सकते हो एक पीछ हमने बीच में छोड़ाएं यान एक एक पीची बीच में छोड़ाएं तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको यह वीडि कर दिजी वीडियो को लाइक तो दोस्तों में नेक्स्वरी में तब तक के लिए नमस्कार